Hello friends, welcome in my class Microbes classes. तो आज हम यहाँ पे matter is our surrounding part six को डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने पाँच लेक्चर बनाए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लिंक के थ्रू जाइए और पाँचों लेक्चर देख लीजिए। और अगर आप टेंथ के हैं तो मैंने टेंथ के भी लिंक दे रखे हैं, मैंने इंस्टाग्राम पे के लिंक दे रखे हैं, आप जाके वहाँ फॉलो मुझे कर दीजिए। तो हमने पिछले जो है प्रीवियस लेक्चर में बात की थी कि सॉलिड, लिक्विड और गैस की कैरेक्टरिस्टिक को देखा था और उसके मैंने कंपैरिजन किए थे कैरेक्टर के। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि can matter change its state, दूसरा effect of change of temperature, तीसरा melting point और चौथा लेटेंट हीट। इन चारों को ध्यान में रखते हुए हम आज स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वाटर, वाटर जो है जो हम पीते हैं वो एज अ लिक्विड स्टेट होता है। दूसरा, अगर उसको हम बर्फ में रख दें तो वो आइस बना लेता है जो कि सॉलिड स्टेट है। अगर उसको हम और हीट दे तो वो वेपर बना लेता है जो कि गैसियस स्टेट है। मतलब वाटर जो है पृथ्वी पे तीनों स्टेट के रूप में है, सॉलिड में भी है, लिक्विड में भी है, गैस में भी है। ये तीनों के तीनों इन्वायरमेंटल temperature और प्रेशर पे डिपेंड है। temperature अगर हम घटा देते हैं तो हमारा आइस बना लेता है, temperature और प्रेशर बढ़ा देते हैं वाटर बना देता है आइस, और, और बढ़ा देते हैं तो वेपर बना देता है। मतलब स्टेट जो है तीनों के तीनों इंटरचेंज होते रहते हैं, इन्फ्लुएंस ऑफ द temperature और प्रेशर। तो ये सॉलिड, लिक्विड, गैस तीन रूप में है। तो हमारे दिमाग में आया कि मैटर के अंदर क्या होता है during the change of state. दूसरा आया कि उनके पार्टिकल्स के बीच में क्या होता है, और तीसरा आया कि कैसे वो चेंज होते हैं। तो हम कैरेक्टर्स की बात करें, सॉलिड जो होता है वो क्या होता है? सॉलिड जो होती है मॉलिक्यूल जो होती है फिक्स पैटर्न में हेल्ड करती है और वाइब्रेट करती है, लेकिन लिक्विड में मॉलिक्यूल फिक्स्ड फैशन में वाइब्रेट नहीं करके बल्कि रेंडम मूव करती है और फ्रीली मूव करती है। इनके बीच का इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्ट स्पेस कम होता है in case of solid, but in case of liquid बहुत ज़्यादा होता है। क्या होता है अगर हम temperature को इंक्रीज कर दें?
Temperature को इंक्रीज करने से मॉलिक्यूल के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ब्रेक हो जाएगा। वो ब्रेक क्यों होगा? क्योंकि पार्टिकल जो है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी क्योंकि कहा गया था कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ मोशन कहता है कि एवरी ऑब्जेक्ट जो है उसके पास क्या होता है हमारा, एवरी ऑब्जेक्ट जो है उसकी मॉलिक्यूल मोशन करती रहती है, कंटिन्यूअस मोशन में होती है। तो सॉलिड के केस में भी मोशन में होती है। जैसे ही टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं उसका काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाता है। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से मूवमेंट ऑफ द पार्टिकल्स बढ़ जाती है और मूवमेंट ऑफ द पार्टिकल बढ़ने से उसका जो है बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और वो एक फिक्स पैटर्न से रैंडम फैशन में चेंज हो जाता है। और ये रैंडम फैशन में चेंज हो जाने से जो स्टेट मिलता है वो डिफरेंट स्टेट लिक्विड होता है और सॉलिड से लिक्विड का बनना मेल्टिंग कहलाता है या लिक्विफाइंग कहलाता है। वापस जब हम काइनेटिक एनर्जी को डिक्रीज करते हैं, टेम्परेचर को डिक्रीज करते हैं, तो लिक्विड जो होता है वापस फ्रीजिंग होके सॉलिड बना लेता है या सॉलिडिफाइंग कहलाता है। तो क्या हुआ मैटर में? क्या हुआ मैटर के अंदर पार्टिकल्स बने हुए थे, मैटर अपना स्टेट चेंज कर दिया। मैटर के पार्टिकल के बीच में क्या हुआ, उसके बीच का अट्रैक्शन फोर्स ब्रेक हो गया, खत्म हो गया। और कैसे चेंज हुआ? टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुआ, बॉन्ड ब्रेक हुआ, फैशन जो था फिक्स फिक्स पैटर्न से रैंडम पैटर्न में आ गया। तो इस तरह से हमारा सॉलिड से लिक्विड चेंज हो गया। तो ये हमने लिखा है थ्योरी में क्या है कि temperature, increasing the temperature of the solid, kinetic energy of the particles increase, which leads to increase the speed of particles. The, the energy breaks the bond between the two atoms, which leads to the freely movement, and this state the this state called the liquid state. यहाँ बॉन्ड का मतलब क्या है? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अब जो हमने टेम्परेचर दे रहे हैं तो सारे बॉन्ड एक साथ तो ब्रेक होंगे नहीं, धीरे धीरे ब्रेक होंगे। तो जो मिनिमम टेम्परेचर होगा, जिस टेम्परेचर पे लास्ट वाला बॉन्ड ब्रेक होके second state of the matter बना ले, उसे बोलेंगे हम melting temperature. क्या हो गया हमारा? Minimum temperature at which a solid melts to become a liquid. मतलब क्या है? सॉलिड से लिक्विड में बदलना, बदलने वाला टेम्परेचर, जहां पे सॉलिड से लिक्विड बन जाएगा उसे हम melting temperature बोलेंगे। कहाँ पे? At atmospheric pressure is called the melting temperature. Melting temperature या melting point जो है उस पॉइंट पे हीट तो हम बढ़ाते रहते हैं, हीट इंक्रीज होती रहती है, पर टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होती है। melting point जो है वो इंडिकेशन करता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का। जिसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जितना ज़्यादा होगा उसका मेल्टिंग टेम्परेचर उतना ही, उसका melting point उतना ही ज़्यादा होगा, क्योंकि melting point जो है क्या है, इंटरफेस है बिटवीन द सॉलिड और लिक्विड, और उनके बीच जो चेंज करना है तो उसमें मेन जो रोल है वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का ब्रेक होना है, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा हमारा एनर्जी लगेगा, उतना ही ज़्यादा हमारा टेम्परेचर लगेगा। तो melting point जो है वो इंडिकेट करता है force of attraction of between the particles. ये एमसीक्यू में पूछा जाता है ये लाइन। दूसरा क्या है कि सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में बदलना fusion कहलाता है। अब एक लेटेंट हीट है, हिडन हीट है। लेटेंट हीट और हिडन हीट, लेटेंट का मतलब होता है हिडन हीट, छुपा हुआ जो वो होता है अमाउंट होती है उसे बोलते हैं छुपा हुआ हीट जो है लेटेंट हीट कहलाता है। इसका क्या मतलब होता है कि melting point पे, melting point पे जो है हमारा solids into liquid, solid into liquid, हमें सॉलिड से लिक्विड बनाना है लेकिन melting point के टेम्परेचर पे, तो जितनी एनर्जी की हीट की जरूरत होती है उसे हम लेटेंट हीट बोलते हैं। Amount of the heat energy that is required to change 1 KG of solid into a liquid at the atmospheric pressure as its melting point is known as a latent heat of fusion. Latent of fusion मतलब क्या हो गया, छुपा हुआ हीट जो हमें दिखाई नहीं देता है। बाकी हीट हमें कैसे दिखता है, टेम्परेचर इंक्रीज होने से। पर इन केस ऑफ ग्राफ देखो, हमने इस ग्राफ में एक्स एक्सेस पे हीट दिखाया है, वाई एक्सेस पे टेम्परेचर दिखाया है। हमने कहा कि यह melting point है जहां आपको दिख रहा है इंडिकेशन है, यह melting point है। melting point क्या है, यहां से हमारा सॉलिड से लिक्विड में बदल जाएगा, ठीक। पर हीट जो है एक्स एक्सेस के पैरेलल एक लाइन खींचा हुआ है melting point पे, वो melting point जो है वो पूरा बॉन्ड ब्रेक होने में लगा, उनके फोर्स का अट्रैक्शन को तोड़ने में लगा। तो इस melting point पे जो हीट इंक्रीज हुई पर टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हुई। टेम्परेचर हम थर्मोमीटर से नाप सकते थे, पर यहाँ पे क्या हुआ कि हीट तो इंक्रीज हुआ, टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हुआ। तो ये जो हीट इंक्रीज हुआ, ये जो हीट जरूरत पड़ा था, ये जो स्ट्रेट लाइन में हमें मिला है, पैरेलल लाइन में मिला है एक्स एक्सेस के, उस इतनी हीट को हम लेटेंट हीट बोलते हैं। इसे हम लेटेंट हीट ऑफ fusion बोलते हैं। सॉलिड से लिक्विड बदलना मेल्टिंग कहलाता है, लिक्विड से सॉलिड हमारा फ्रीजिंग कहलाता है। बाकी ऊपर वाला जो है हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे, उसको क्या कहते हैं। आज हम सिर्फ लिक्विड तक ही स्टडी कर रहे हैं।
तो हमारे दिमाग में क्वेश्चन आया, when a solid melts its temperature remain same, so where does the heat energy go? तो क्या हो गया, जब मेल्ट होता है तो एनर्जी जो होती है टेम्परेचर रिमेन सेम होती है, तो हीट एनर्जी कहाँ जाती है? Use to break the bond between या between the between the particles या break the attraction of force of the particles. दूसरा क्या हमारा, why the particles in the water at a 0 degree C have more energy as compared to the particles on the ice at the same temperature. तो जो वाटर है 0 डिग्री सी पर वो इनिशियल स्टेट है, वहाँ से उसको 100 डिग्री तक ले जाने के लिए बहुत एनर्जी की जरूरत होगी। या एक कह सकते हैं वाटर जो है इनिशियल स्टेट होता है 0 डिग्री सी पे, मतलब उनके बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा। और आइस का लास्ट स्टेप होता है 0 डिग्री सी, तो लास्ट स्टेप है मतलब बहुत ही कम छुपा हुआ हीट या लेटेंट हीट की जरूरत होगी, हिडन हीट की जरूरत बहुत ही कम होगी। तो वो जो हिडन हीट है वो कम पड़ेगा, मतलब आइस के कंडीशन में हिडन हीट कम होगा। और, अ, क्या कहते हैं उसे, वाटर के कंडीशन में हीट, हीट ज़्यादा होगा। तो वाटर के कंडीशन में हीट ज़्यादा होगा तो वो लेटेंट हीट ज़्यादा होगा, तो उसको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत है, मोर एनर्जी है कंपेयर टू दी आइस। तो क्या हो गया, मतलब कि जो वाटर है वो 0 डिग्री सी पे हाई लेटेंट हीट रखती है, लेटेंट हीट हाई रखने से एनर्जी ज़्यादा होती है compare to the ice at the same temperature. अगर video आपको अच्छा लगे तो आप video को लाइक करें, कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching this video.